दोस्तों आज हम लोग जिसी stock के analysis करने वाले हैं उसका नाम है Estral Limited इस company के chart काफी बहतरीन है जैसा कि आप देख पा रहे हैं क्या बहतरीन chart है इसके और अब यहां से इस level से अगर निकलता है तो इसमें काफी अच्छी rally देखने को मिल जाएगी बागी दोस्तों हम इसके chart के analysis वापस आकर फिर से करेंगे पहले चल कर इसकी fundamental analysis देख लेते हैं तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों Estral Limited company का नाम है इसका जो stock market price है वो आज 1915 रुपए पर trade कर रहा है और यह intraday में लगबग 2.67% तक तेज था इसकी जो market cap value है वो 52,386 करोण की है इस stock का जो PA वो 92.8 का है यहां पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा बाकि इसका जो ROCE है वो 23.6% है जो की काफी अच्छा है ROE return on liquidity भी इसका काफी अच्छा है इसके पिछले एक साल के high low की बात करें तो 12.98 रुपए का इसका low था और 2058 रुपए का इसने high लगाया था बाकि अगर company के बारे में ब हेतरीन pattern बनाया है इसने इसले कुछ सालों में इसने काफी अच्छा राली दिया है और अब यह उपर ही sustain कर रहा है जो कि एक good consolidation है बाकि इसके प्रोजन कांस की बात करने दोस्तों तो company almost dip free है जो की काफी अच्छी बात है company का CGR जो है पिछले 5 सालों में 21% से भी ज्यादा ह और पिछले 10 सालों में इसका जो sales growth है वो 19% से बढ़ रहा है बाकि इसके जो cons की बात है वो यह कि 18 times book value पर यह stock trade कर रहा है तो इस पर आपको विश्याद ध्यान रखना पड़ेगा और promoters ने अपनी सिदारी इसमें थोली सी कम भी करी है तो इसको भी note करके चलिएगा बाकि इस company अगर peer comparison की बात करें तो यह company plastic products के manufacturing में काम करती है जिसमें astral हुआ supreme industries, phenolux industries, responsive industries, prince pipes, jacorp, time technoplast यह सारी की सारी बहतरीन कमपनियां काम करती है बाकि astral के quarterly results की बात करें तो इसका जो sales growth है वो December 2020 में 898 करोन का था December 2021 में 1103 करोन का December 2022 में 1268 करोन और December 2013 में 1370 करोन यानि कि हर quarter में यहाँ पर आपको मुनाफ़ा ही दिख रहा है, हर quarter में यहाँ पर sales बढ़ते हुए नजर आएगा, अगर इसके net profit की बात करें तो December 2020 में जहाँ पर 124 करोन का मुनाफ़ा था December 2021 में 128 करोन का, December 2022 में 95 करोन का हुआ और December 2023 में 113 करोन का profit हुआ, पिछले 10 साल के अगर इसक पाँजार एक सोची चीची करोन और करेंड में अगर बात करें तो 5522 करोन का हुआ, यानि कि इसका sales growth हर साल काफी तेजी से बढ़ता जा रहा है, वही पर अगर इसके net profit की बात करें दोस्तों, तो मार्त 2012 में 49 करोन का profit था, मार्त 2015 में 78 करोन का profit था, मार्त 2018 में 176 करोन का profit और करेंड में अगर बात करें तो कुल 570 करोन का profit है, तो इसका sales growth हो या फिर profit growth हो, दोनों ही काफी तेजी से बढ़ रहा है, जो कि इस company के लिए बहुत ही अच्छी बात है, इस company के अगर CAGR की बात करें, यानि कि compound annual growth rate की बात करें, तो पिछले 10 सालों में 36% की रवतार से ब बात करें, तो मार्स 2012 में 94 करोन का उधार था, मार्स 2015 में 203 करोन का, मार्स 2018 में 189 करोन का, मार्स 2021 में कुल 80 करोन का हुआ, और करेंड में अगर बात करें तो कुल 98 करोन का उधार अभी भी है इस company के ऊपर, लेकिन अच्छी बात यह है कि इसने काफी यादा debt कम किया है, वह आई पर अगर इसके टोटल असेट्स की बात करें तो मूर्च 2012 में juще 418 करोन का असेट है इस कंपनी के पास तो इसके एकर सेर होल्डिंग पैटन की बात करें दोस्तों जो प्रोमोटर्स की सिदारी है वो मार्थ 2021 में 55% तक थी जो दिसंबर 2023 में 54% है यानि कि लगबग एक सेटेंट परसंट इस कंपनी ने अपना हिस्षा कंप किया है बाकी वह अगर इफ आईय इस की बात करें तो जहां साढ़े 22% पर थे उन्होंने भी अपना थोड़ा सा हिस्था कंप कर के साढ़े 19% अगर देखें दोक्ष ना कुछ थोड़ा थोड़ा अपना सेश्था बात नहीं है दोस्तों क्योंकि promoters अभी भी majority में हैं वहीं पर इस company अगर फॉरंसी अनाल्सिस करें पितले 10 सालों में इसका ROI भले ही कम हुआ हो लेकिन पितले 3-4 सालों में इसका ROI काफी तीजी से बढ़ा है इसका वेरिकरिंग काफी अच्छा है अच्छी बात है कि company ने कोई 50.60% का market share है अगर water tanks की बात करें तो 0.86% का market share है estrel के पास estrel के अगर revenue की बात करें तो इसका product है plumbing में 72% and paint and adhesive 27.2% location wise अगर बात करें इंडिया से 92% का business आता है और rest of the world से 7.5% का operating profit की बात करें plumbing business से ही इसका सबस्यादा profit भी आता है और paint and adhesive 20% का profit आता है इसके assets की बात करें तो plumbing business में 64.7% का asset है and paint and adhesive 35.3% का दोस्तो अब इस company के हम lifetime chart देख लेते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह company काफी पुरानी है लेकिन इस company ने जो अब रपतार पकड़ी है वो काफी super fast हो गई है जैसा कि आप देख भी पा रहे हैं और इस समय अपने lifetime high के करीब ही trade कर रही है इस company का chart मु आप इस staff को अपने portfolio में सामिल करें अपनी next generation के लिए बाकि कोई भी फैसला आपका फैसला होगा तो सोच समझ कर invest करिएगा